नमस्कार, मैं हूं आपके साथ माधवी चौधरी और आप देख रहे हैं live lagatar. झारखंड लोक सेवा आयोग यानी JPSC का हमेशा से ही विवादों से गहरा नाता रहा है। बीते 20 वर्ष में JPSC ने पहली से लेकर छठी सिविल सेवा परीक्षा एक एक कर आयोजित की, लेकिन वर्ष 2021 में 7वीं से लेकर 10वीं सिविल सेवा परीक्षा एक साथ ही आयोजित कर दी। एक साथ ली गई 4 JPSC परीक्षा में सीटों की संख्या भी काफी कम रखी गई। इसी समय से 7वीं से लेकर 10वीं JPSC पीटी एग्जाम पर सवाल उठना शुरू हो गया था। वहीं JPSC की तैयारी करने वाले युवा हमेशा ही खुद को ठगा महसूस करते हैं और लगातार आंदोलन भी होता रहा है। कभी केस तो कभी मेरिट लिस्ट पर विवाद। शायद ही कभी ऐसा हुआ हो जब JPSC की परीक्षा शांतिपूर्वक हुई हो। वहीं इस वक्त JPSC के जानकार VinaySingh हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनकी तरफ रुख करते हैं। विनय जी, JPSC और विवादों का पुराना नाता है और पिछले सभी परीक्षा परिणामों की ही तरह 7वीं से लेकर 10वीं सिविल सेवा परीक्षा का रिजल्ट भी विवादों में घिर गया है। सबसे बड़ा प्रश्न विनय जो अभ्यर्थियों के मन में उठता है वह यही है कि JPSC परीक्षा समय पर होंगे या नहीं।
हमारा मानना है कि JPSC exam जो है वो टाइम से नहीं हो पाएगा, इसमें और डिले होगा और ये वक्त हालांकि स्टूडेंट को जो मिला है वो इसकी तैयारी कर सकते हैं, मतलब उनको टाइम मिला है उसका वो तैयारी करें।
जी विनय, जैसा आपने बताया कि JPSC परीक्षा जो है वो समय पर नहीं होंगे, तो मैं ये जानना चाहूंगी कि इसका मुख्य कारण क्या है।
अगर मोटे तौर पर देखा जाए तो हाईकोर्ट में मामला है और हाईकोर्ट 20 जुलाई तक का समय दे रखा है और 20 जुलाई तक का जो समय है इस बीच में अगर सरकार अपने अंदर परिवर्तन कर लेती है तब तो एग्जाम हो पाएगा, नहीं तो फिर एग्जाम होना हमें लगता है कि काफ़ी मुश्किल होगा।
विनय, आपने परिवर्तन की बात कही है तो सरकार किस प्रकार का परिवर्तन करना चाहती है, क्योंकि गठन के बाद से ही JPSC और विवाद के बीच ऐसा गहरा नाता है जो टूट नहीं रहा है, लेकिन सरकार ने अब तक कोई ठोस कदम नहीं उठाया है।
हाईकोर्ट ने साफ तौर पर कहा है कि अगर हिंदी को आप शामिल रखते हैं क्षेत्रीय भाषा में, आपने किस सर्वे रिपोर्ट पर हटा दिया इसे, तो आप बताइए, नहीं तो फिर हिंदी को रखिए। हिंदी को हटाने का कोई औचित्य नजर नहीं आता है। तो पहला तो दुविधा यहाँ है। दूसरा ये है कि आप जो जनरल कास्ट को बोले हैं कि वो किसी राज्य में नहीं पढ़ सकता मैट्रिक इंटर, तो ये भी एक इरिलेवेंट नजर आता है और समानता के अधिकार के विपरीत हो जाता है। तो इसको भी हाईकोर्ट ने कहा ठीक करने के लिए।
विनय जी, आपने बताया कि परीक्षा में देरी होगी, लेकिन अलग अलग लोग यह दावा कर रहे हैं कि जून या जुलाई के अंत तक परीक्षा जो है वो हो जाएगा, तो इस पर आपका क्या कहना है?
यहाँ ये समझना होगा कि एग्जाम को लेने के लिए हाईकोर्ट जब बोलेगी उस समय में देखिए हिंदी जब चेंज होगा तो टाइम मिलेगा फिर से एडिट करने का, तो स्टूडेंट्स एडिट करना चाहेंगे। और जब सर्टिफिकेट वाली मैटर सामने आएगी कि कोई भी बच्चा जो बाहर से पढ़ करके आया है जनरल कास्ट में और झारखंड का डोमिसाइल है, तो उसको फॉर्म भरने देना चाहिए। तो हमें लगता है कि यहाँ पर भी एक समय मिलेगा और ये समय जो होगा ये काफ़ी हो जाएगा। और ये हमें लगता है कि जुलाई में परीक्षा संभव नहीं होगा, ये अक्टूबर तक चला
विनय, JPSC की ही तरह JSSC भी विवादों से घिरी रही है। सड़क से लेकर सदन तक लोगों ने आंदोलन किया है। कहा जाए तो सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी करने वाले युवा हमेशा ही ठगा महसूस करते हैं। फिर भी JSSC परीक्षा को लेकर लोग काफी उत्सुक हैं। आखिर ऐसा क्यों?
जाएगा। देखिए, ये बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि झारखंड में JSSC सबसे ज़्यादा लोगों को रोजगार देगी। लगभग 10 एग्जाम झारखंड सरकार ने पब्लिश कर रखा है, इसमें टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों है। ज़्यादा बच्चे इन दिनों JSSC की तैयारी करते हैं। आपने देखा होगा कि हर कोई IAS बने, DSP बने, ये ज़रूरी नहीं होता, लेकिन क्लर्कियल एग्जाम के लिए और JSSC CGL जो वन शॉट एग्जाम है ऑफिसर वाला, तो स्टूडेंट को लगता है कि 20-20 मैच के जैसा, तो चलो इसको हम क्लियर इजीली कर लेंगे, और वो इसके लिए निश्चित रूप से तैयारी कर रहे हैं। और इतने वर्षों से कोई परीक्षा हुआ नहीं है। अगर आप देखेंगे तो खाली टीचर का एग्जाम देख लीजिए तो कम से कम 5 लाख से ज़्यादा लोग बैठे हुए हैं कि उनको एग्जाम ले ले सरकार। तो ये सारी दिक्कतें हैं और JSSC के ऊपर ज़्यादा जिम्मेवारी बनता है। तो हमें लग रहा है कि JSSC को एग्जाम लेना चाहिए, लेकिन उसके पहले नियमावली को दुरुस्त करना चाहिए, क्योंकि एग्जाम लेना सॉल्यूशन नहीं है। और हमें नहीं लग रहा है कि अभी आने वाले जुलाई में कोई परीक्षा हो पाएगी, ये डेट आगे चला जाएगा और 3-4 महीने का वक्त इस वक्त मिनिमम बचा हुआ
जी विनय, सिविल सेवा परीक्षा में लोगों ने इतनी सारी गड़बड़ियां देखी है, इससे कहीं ना कहीं लोगों का जो भरोसा है वो डगमगा गया है। तो लोग कैसे भरोसा करेंगे JSSC पर?
है। देखिए, झारखंड में भरोसा की जहां तक बात आती है तो ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है हाईकोर्ट, और हाईकोर्ट ने चूंकि 20 जुलाई तक का खुद वक्त दिया है तो ये संभव नहीं नजर आ रहा है कि जुलाई के तीसरे चौथे सप्ताह में कोई परीक्षा आयोजित होगा। और सरकार इतनी जिम्मेवार नहीं है झारखंड में कि वो तुरंत नियमावली परिवर्तन कर दे, हिंदी को अपना मन से जोड़ ले। आपने देखा होगा कि पंचायत सचिव और बाकी एग्जाम को लेकर के स्टूडेंट इतना लंबा चौड़ा आंदोलन किए, सरकार के कान में जू भी नहीं रेंगती। तो हमें लग रहा है कि ये तमाम कोशिशें स्टूडेंट को भी अपनी ओर से करनी होगी, सरकार के ऊपर प्रेशर डालना पड़ेगा और हाईकोर्ट की बहुत जिम्मेवारी बन जाती है झारखंड में कि वो सरकार को आदेश दे और परीक्षा टाइम पर करवाएं। जी।
जी बिल्कुल विनय, परीक्षा को सफल बनाने के लिए सभी की भागीदारी अहम है। बहुत बहुत धन्यवाद विनय जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, महत्वपूर्ण जानकारी हमारे साथ साझा करने के लिए। उम्मीद करते हैं कि हमारे दर्शकों को इससे काफी लाभ होगा। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, देखते रहे live lagatar. धन्यवाद।